हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपका अपने चैनल basic knowledge में। दोस्तों जैसा आप लोग को पता चल ही चुका है, Jharkhand board class 9th और 11th का exam date जारी हो चुका है, साथ ही साथ आप लोग एग्जाम का रुटीन भी जारी हो चुका है। चलिए दोस्तों, इस वीडियो में लोग देखने वाले हैं class 11 का exam routine, कब कौन सा एग्जाम कितने बजे होने वाला है, सारा चीज़। और ध्यान से देखिए क्या लिखा है, आप लोगों को बता दूं टोटल 5 विषय का एग्जाम होगा, जिसमें से 4 में पास करना कंपलसरी है, तभी आप 12वीं कक्षा में जा पाओगे। देखिए साफ साफ लिखा है कि इसके अनुसार ग्यारहवीं की परीक्षा सिर्फ 5 विषयों में ओएमआर सीट के माध्यम से, देखिए पाँच सिर्फ 5 विषयों में ओएमआर सीट के माध्यम से आयोजित की जाएगी। उक्त के आलोक में छात्र छात्रा का द्वारा छात्र छात्र द्वारा चयनित 5 मुख्य विषयों की परीक्षा निम्नलिखित कार्यक्रम के अनुसार निर्धारित परीक्षा केंद्रों पर होगी। ठीक है, देखिए इसमें परीक्षा में उत्तीर्णता के लिए उक्त 5 विषयों में से 4 विषयों में उत्तीर्ण होना अनिवार्य होगा। इस परीक्षा में देखिए 5 विषय का एग्जाम होगा, उसमें 4 में पास होना अनिवार्य है, जरूरी है, इसके बिना बारहवीं में नहीं जा पाओगे। इस परीक्षा में प्रत्येक विषय में 40 अंकों के बहुविकल्प यानी एमसीक्यू टाइप प्रश्न पूछे जाएंगे। विषय बार 10 अंकों का दोस्तों आप लोगों का आ, क्या उसको असेसमेंट रहेगा, स्कूल की तरफ से मिलेगा। ठीक है, और इसका जो एडमिट कार्ड है आप लोगों को दोस्तों 15 फरवरी से, 9th का एडमिट कार्ड 18 फरवरी से मिलेगा, और आप लोगों का एडमिट कार्ड 11th का एडमिट कार्ड साफ साफ देखिए 15 फरवरी से आप लोगों को अपना एडमिट कार्ड मिल जाएगा। ठीक है, 15 फरवरी से। ठीक है, चलिए दोस्तों आप लोगों का कब कितना बजे एग्जाम होगा वो देख लीजिए फटाफट। ठीक है, आप लोगों का 11th का देखिए पेपर 1 पेपर और सब्जेक्ट फर्स्ट सेटिंग 27 फरवरी 2024, पेपर 1 कोर होगा। इसमें कौन कौन सब्जेक्ट होगा देखिए, हिंदी होगा, इंग्लिश होगा, ठीक है, Hindi English and for science और कॉमर्स वालों के लिए क्या होगा, हिंदी इंग्लिश फॉर साइंस और कॉमर्स वालों के लिए, हिंदी बी और मातृभाषा फॉर आर्ट्स और साइंस और कॉमर्स सभी के लिए। ठीक है, ड्यूरेशन 1 घंटे का रहेगा। एक साथ दोस्तों दो दो सब विषय का एग्जाम होगा, यहाँ पर बता दूं आप लोगों को। ठीक है, नेक्स्ट सेकंड हाफ में देखिए बता दूं, फर्स्ट हाफ का एग्जाम आप लोग का देखिए यहाँ पर फर्स्ट हाफ का जो एग्जाम होने वाला है उसका टाइमिंग है 10:45 से लेकर के 12 बजे तक, जबकि सेकंड हाफ का दोस्तों जो एग्जाम का टाइमिंग है वो कितना 2 बजे से लेकर के 3:15 तक है। ठीक है, सेकंड हाफ में देखिए क्या होगा, यहाँ पर आ, कोर लैंग्वेज होगा, चाहे हिंदी कोर हो चाहे इंग्लिश कोर हो। ठीक है, और एक के लिए आर्ट्स वालों के लिए ध्यान से देखिए जो सुबह होगा ना, सुबह ध्यान से आप लोग को pdf में दे दूंगा, आप लोग Telegram group में Description में है, और आप लोग अभी तक मुझसे WhatsApp Channel में नहीं जुड़े तो व्हाट्सएप में जुड़ जाइए, Description लिंक दिया हुआ है, वहाँ से मैं pdf सेंड कर दूंगा, देख लीजिएगा। सुबह होगा साइंस और कॉमर्स वालों का हिंदी इंग्लिश कोर, शाम को होगा आर्ट्स वालों का हिंदी कोर। ठीक है, नेक्स्ट देखिए दूसरा दिन 28 फरवरी को फिजिक्स केमिस्ट्री होगा साइंस वालों के लिए, और अकाउंट बीएसटी होगा कॉमर्स वालों के लिए। ठीक है, 2 घंटे का समय, 2 सब्जेक्ट हो जाएगा। और सेकंड पेपर यानी शाम को दो, दो बजे से लेकर के पाँच सवा पाँच तक होगा आ, क्या paper 2, 1 2 and 3 arts वालों के लिए जो भी है उस अनुसार एग्जाम होगा। ठीक, पेपर 3 यहाँ पर तीसरा दिन थर्सडे 29 तारीख को दोस्तों होने वाला है क्या ऑप्शनल सब्जेक्ट एग्जाम होगा, ठीक है, साइंस और कॉमर्स वालों के लिए, और इलेक्टिव लैंग्वेज का एग्जाम होगा आर्ट्स वालों के लिए सेकंड सिटिंग में, ओके। और ये सारा चीज़ यहाँ दिया है। पेपर पढ़ने के लिए पंद्रह मिनट का अतिरिक्त समय आप लोगों को दिया जाएगा। देखिए दस पैंतालीस से जैसे एग्जाम है, ठीक है, दस पैंतालीस से ग्यारह तक पेपर पड़ेगा, ग्यारह से बारह एक दो घंटे का एग्जाम होगा, मतलब एक पेपर में एक एक घंटा का मिलेगा, ठीक है। तो ये था दोस्तों आप लोगों को, ये मैं pdf भी आप लोगों को Telegram group में सेंड कर दूँ। सारे दोस्तों को बता दीजिए कि आप लोग exam date जारी हो चुका है तो तैयारी में लग जाइए, ठीक है। चलो, so love you all, thank you all of you. अभी इतना ही, फिर नेक्स्ट में जल्द मिलेंगे, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।